मित्रों नमस्कार, हम आपके साथ हाजिर हैं। उत्तर प्रदेश की कुछ महत्वपूर्ण हस्तियों ने ये पद्म पुरस्कार प्राप्त किए हैं। जो पद्म पुरस्कार तीन प्रकार के होते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। तो इन्हीं तीन श्रेणियों में जिन्होंने, जिन महत्वपूर्ण हस्तियों ने प्राप्त किया है, उन्हीं को लेके हम आपके सामने डिस्कस करने आए हैं। तो आइए देखते हैं पहला कौन है। पहले पद्म विभूषण प्राप्त करता है मित्रों मुलायम सिंह यादव, जो समाजवादी पार्टी के बहुत ही कद्दावर नेता रहे हैं मित्रों। तो उनके बारे में थोड़ा आपको बताते हैं मित्रों। मुलायम सिंह यादव असाधारण एवं विशिष्ट सेवा के लिए इनको पद्म विभूषण पुरस्कार जो मिला है, ये असाधारण एवं विशिष्ट सेवा के लिए मिला है। उन्नीस सौ बानवे में ये समाजवादी पार्टी की इन्होंने स्थापना की थी और तीन बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। ठीक, उत्तर प्रदेश के तीन बार सीएम रह चुके हैं और एक बार भारत के रक्षा मंत्री के रूप में भी इन्होंने पदभार संभाला है। ठीक, तो इनके बारे में देखिएगा मित्रों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण पर्सन है, ये परीक्षा में पूछा जा सकता है। अगला देखते हैं कौन है भाइयों। अगले हैं राधाचरण गुप्ता। कौन है ये? राधाचरण गुप्ता हैं। इनको मित्रों पद्मश्री पुरस्कार मिला है। ठीक, आइए इनके बारे में कुछ देखते हैं। इन्होंने साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान दिया है। इन्होंने साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान दिया है मित्रों। ये झांसी के रहने वाले हैं। इन्होंने गणित एवं गणित के इतिहास पर, गणित एवं गणित के इतिहास पर एक लंबा काम किया है। अभी तक ये 400 से अधिक पत्रों और 80 से अस्सी पुस्तकों का लेखन कर चुके हैं। कितना? 400 से अधिक पत्रों और 80 से अस्सी पुस्तकों का लेखन कर चुके हैं। इनके पुस्तक गणितानंद को आईआईटी बॉम्बे द्वारा प्रकाशित किया गया है। इनकी एक पुस्तक है मित्रों राधाचरण गुप्ता की, जो है ये गणितानंद नाम से है। इनको जो है आईआईटी बॉम्बे ने है इसको प्रकाशित किया है। अगले देखते हैं मित्रों कौन है। अगले हैं दिलशाद हुसैन। ये हैं दिलशाद हुसैन जी। तो इन्हें कला के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इनका क्या बैकग्राउंड है? ये कला क्षेत्र से हैं और दिलशाद हुसैन को नक्काशी का उस्ताद एवं शिल्प गुरु माना जाता है। ठीक, इनको कला क्षेत्र में कला नक्काशी का उस्ताद एवं शिल्प गुरु माना जाता है मित्रों। ये मुरादाबाद के रहने वाले हैं और अभी जी सेवन सम्मेलन जो हुआ था हाल ही में, तो उसमें पीएम मोदी ने इनके जो है नक्काशी किए हुए पीतल के कलश को जो जर्मन चांसलर आए थे इंडिया दौरे पे, उनको भेंट स्वरूप में दिया था। तो इनके बारे में पूछा जा सकता है एग्जाम में, आप ध्यान दीजिएगा। ठीक है मित्रों, अगले देखते हैं कौन है। अगले हैं उमाशंकर पांडे जी। उमाशंकर पांडे जी मित्रों ये बांदा जिले के रहने वाले हैं। ठीक, और ये इनको किस क्षेत्र में मिला है? इनको मिला है सामाजिक क्षेत्र के उत्कृष्ट सेवा के लिए इन्हें पद्मश्री पुरस्कार मिला है।
और इन्होंने अपने सामुदायिक प्रयास से अपने गांव को जो है जल की व्यवस्था, जो जल गांव में परिवर्तित किया है। इन्हें लोग जल योद्धा के नाम से जानते हैं, क्योंकि इन्होंने जल पहुंचाने के रूप में अपने गांव में बहुत ज़्यादा योगदान दिया है। वहाँ पानी की समस्या रही होगी तो इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है सोशल वर्कर के रूप में, तो इन्हें पद्मश्री से जो है नवाजा गया है। अगले देखते हैं मित्रों कौन है। अगले हैं मित्रों मनोरंजन साहू। नाम कितना मस्त है इनका और काम देखिए, काम भी अच्छा है, इसीलिए तो इन्हें पुरस्कार मिला है साथियों। मनोरंजन साहू जी, सत सत नमन है इनको, प्रणाम है। देखिए ये काशी नगरी के रहने वाले हैं, ये अपने काशी के रहने वाले हैं। काशी जानते हैं किसको? बाबा विश्वनाथ की नगरी बनारस, ठीक, जिसे देश की सांस्कृतिक राजधानी भी कहा जाता है मित्रों। ये इन्होंने बीएचयू के आयुर्वेद संग, ये बीएचयू का आयुर्वेद संकाय जो है ये उसके पूर्व प्रमुख रह चुके हैं, ठीक। तो ये क्षार सूत्र चिकित्सा पद्धति के विशेषज्ञ हैं। क्या है? ये क्षार सूत्र चिकित्सा पद्धति के विशेषज्ञ हैं, तो इनको जो है इसीलिए पुरस्कार ये दिया गया है, ठीक है मित्रों। आप लोग अगर जरूरत हो स्क्रीनशॉट वगैरह ले लिया करिएगा, क्योंकि ये महत्वपूर्ण जानकारियां इसमें से पीसीएस वगैरह स्टेटमेंट वाइज करके दे देगा, तो देखिएगा इसको। अगले देखिए कौन है। अगले हैं मित्रों पंडित ऋत्विक सान्याल। कौन है? यह है पंडित ऋत्विक सान्याल। इन्हें किस क्षेत्र में मिला है? इन्हें संगीत एवं मंच कला संकाय के लिए गायन विभाग, गायन विभाग के सेवानिवृत्त प्रोफेसर हैं। संगीत एवं मंच कला संकाय के गायन विभाग के प्रोफेसर हैं, सेवानिवृत्त, ये जो है रिटायर हो चुके हैं। तो इन्हें संगीत के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। इन्हें कौन सा पुरस्कार दिया गया है? इन्हें पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। तो अभी देखिए पुरस्कार जो अभी हम बता रहे हैं ये इनको, इनकी घोषणा की गई है, अभी किसी को दिया नहीं गया है, ठीक। तो ये नामित लोग हैं। तो इन्हें ध्रुपद गायकी में देश विदेश में अपना और भारत का नाम रोशन किया है। इन्होंने ध्रुपद गायकी में अपना और अपने देश का नाम, जैसे आप कोई अच्छा काम करेंगे तो जाहिर सी बात है आपका नाम तो रोशन होगा, साथ साथ आपके माता पिताजी का नाम रोशन होगा, उसके साथ आप जिस देश में रहते हैं, जिस राष्ट्र में रहते हैं, उसका नाम रोशन होगा, ठीक है मित्रों। अगले देखते हैं कौन जे। अगले हैं विश्वनाथ प्रसाद तिवारी जी। इन्होंने गोरखपुर विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के सेवानिवृत्त प्रोफेसर और विभागाध्यक्ष हैं। ये गोरखपुर विश्वविद्यालय से हैं, ठीक। तो इन्हें साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में, इन्होंने साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में अमूल्य योगदान दिया है, इसलिए इन्हें पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किया गया है, ठीक है मित्रों। इन्हें पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है और साल 2019 में ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। इनका नाम याद रखिएगा, ये ज्ञानपीठ पुरस्कार पूछा जा सकता है, तो देखिएगा करंट में भी पूछा जा सकता है। अभी 2019 कोई बहुत ज्यादा थोड़ी नहीं हुआ है, तो करंट में भी पूछा जा सकता है। विश्वनाथ प्रसाद जी। चलिए अगले देखते हैं कौन है। अगले हैं मित्रों ये प्रोफेसर अरविंद कुमार जी।
इन्होंने रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति एवं प्रोफेसर के रूप में विज्ञान एवं अभियांत्रिकी के क्षेत्र में उत्कृष्ट सेवाओं के लिए इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ठीक, कृषि विश्वविद्यालय में विज्ञान एवं टेक्नोलॉजी या जो है अभियांत्रिकी इंजीनियरिंग के क्षेत्र में इन्हें पद्मश्री के लिए पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। तो ये मूल रूप से कहाँ के हैं? ये बरेली जिले के रहने वाले हैं। ये मूल रूप से बरेली जिले के रहने वाले हैं। अब तक इन्होंने नौ पीएचडी कितना किया है? नौ पीएचडी किए हैं। सस्य विज्ञान के शोध शोध पत्रों का निर्देशन भी किया है। नौ पीएचडी सस्य विज्ञान क्षेत्रों के शोध में आ, शोध पत्रों का निर्देशन किया है। तो इतने ही महत्वपूर्ण हस्तियां थे दोस्तों, उम्मीद करते हैं हाँ ये इतने ही थे। तो ये समाप्त हुए। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये जानकारी पसंद आएगी। तो हम जैसे उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए अभी और चीज़ों को लाएंगे, जैसे कोई नई योजना आती है, कुछ भी आता है उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ, तो हम आपसे जरूर डिस्कस करेंगे। ठीक, तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा मित्रों, वीडियो को लाइक करिएगा और साथ बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों। जय हिंद, जय भारत।